गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपका मेरे YouTube channel study with ravi thakur पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं वीकली vocabulary की रिवीजन की। हर संडे को हम वीकली vocabulary का रिवीजन करते हैं और मैं सिनोनिम्स एंटोनिम्स करवाने की कोशिश करूंगा इस वीडियो में आपको। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला हमारा जो वर्ड है वो है putting the cart before the horse. ये वर्ड जो है फ्रेज की तरह यूज हुआ था। इसका मतलब होता है गलत तरीके से काम करना, doing things in the wrong way, उसे बोला गया था फ्रेज में putting the cart before the horse. अगला हमारा शब्द है इंपेरेटिव। एडजेक्टिव की तरह वर्ड यूज हुआ है। इंपेरेटिव का मतलब होता है ऐसी कोई चीज़ें जो बेहद ज़रूरी हो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होना, महत्वपूर्ण होना, उसे बोला जाता है इंपेरेटिव। सिनोनिम्स है एसेंशियल, नेसेसरी, वाइटल और क्रूशियल। <clears throat> अगला हमारा शब्द है कॉम्प्लेसेंट। कॉम्प्लेसेंट का मतलब होता है अपने आप से सेटिस्फाइड होना, सेल्फ सेटिस्फेक्शन होना, आत्मसंतुष्टि, बेपरवाही या निश्चित निश्चिंत रहना, उसे बोला गया है कॉम्प्लेसेंट। सिनोनिम्स है स्मग, सेल्फ सेटिस्फाइड, कंफर्टेबल और कंटेंटेड। अगला हमारा शब्द है सैंग्विन। सैंग्विन का मतलब होता है भविष्य के प्रति हमेशा पॉजिटिव रहना, आशावान रहना, आशावादी होना, उसे बोला गया है सैंग्विन। सिनोनिम्स है कॉन्फिडेंट, होपफुल, ऑप्टिमिस्टिक और पॉजिटिव। अगला हमारा शब्द है डिसेंटर। डिसेंटर का मतलब होता है असहमति जताना किसी बात के लिए, आपस में ऐसे व्यक्ति जिनके विचारों में आपस में मतभेद हो, असहमत हो वो एक दूसरे के साथ, विरोधी होना किसी चीज का, उसे बोला गया है डिसेंटर। <clears throat> सिनोनिम्स आप देख सकते हैं डिसिडेंट, रेबल, मैवरिक, ऑब्जेक्टर और प्रोटेस्टर। अगला हमारा शब्द है प्रेसेजिंग। प्रेसेजिंग का मतलब होता है किसी क्या घटना घटने वाली है तो उसके पूर्व संकेत देना, पूर्व सूचना देना, पूर्वानुमान लगाना या फिर भविष्य बताना, that is called presaging. Synonyms है ऑगरिंग, डिवाइनिंग, प्रोग्नोस्टिक, प्रेडिक्टिव और फॉरकास्ट। अगला हमारा शब्द है टैक। टैक का मतलब होता है किसी भी प्रॉब्लम से हम कैसे निपटते हैं, किस मेथड से प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं, किस किस तरह से चीज़ों को डील करते हैं, उसे बोला गया है टैक। सिनोनिम्स है फास्टन, नेल, अपेंड और एफिक्स। अगला शब्द है अबंडन। अबंडन का मतलब होता है किसी को छोड़कर चले जाना, त्याग कर देना किसी चीज़ का, छोड़ा हुआ, परित्यक्त या त्यागना, उसे बोला गया है अबंडन। सिनोनिम्स है डेजर्टेड, फोरसेकन, लेफ्ट और रिजेक्टेड। अगला हमारा शब्द है बिफिटिंग। बिफिटिंग का मतलब होता है किसी चीज़ के लिए किसी चीज़ की उपयुक्तता होना, अनुरूप होना, सुटेबल होना कोई चीज़ किसी चीज़ के लिए, उसे बोला गया है बिफिटिंग। सिनोनिम्स है सुटेबल, फिटिंग, अप्रोप्रिएट, प्रॉपर और फिट। नेक्स्ट हमारा वर्ड है अवर्जन। अवर्जन का मतलब होता है हाँ, किसी भी चीज़ के प्रति इंटरेस्ट ना दिखाना, अरुचि दिखाना, विमुखता दिखाना, नापसंदगी दिखाना, उसे बोला गया है अवर्जन। सिनोनिम्स है एंटीपैथी, डिस्टेस्ट, हेट, हेट्रेड और डिसलाइक। अगला शब्द है डाइवर्स। डाइवर्स का मतलब होता है चीज़ों में विभिन्नता होना, विविधता होना, एक दूसरे से अलग होना चीज़ें, उसे बोला गया है डाइवर्स। सिनोनिम्स है वेरियस, डिफरेंट, वेरिड, अनलाइक और डिस्परेट। नेक्स्ट हमारा वर्ड है कंडेम्ड। कंडेम्ड का मतलब होता है घोर आलोचना करना किसी की, निंदा करना, आरोप लगाना किसी के ऊपर किसी तरह का, उसे बोला गया है कंडेम्ड। सिनोनिम्स है क्रिटिसाइज, एंश्योर, सेंश्योर, अटैक, डिक्राई और डिनाउंस। अगला हमारा शब्द है इम्बाइब। इम्बाइब का मतलब होता है चीज़ों को आत्मसात कर लेना, अपने दिमाग में बिठाना, कोई चीज़ मन में धारण करना, उसे बोला गया है इम्बाइब। सिनोनिम्स है ड्रिंक, अब्जॉर्ब, कंज्यूम, गजल या स्वेलो, या ड्रिंक करने के लिए भी बोला जाता है, या कोई ड्रिंक करता है, शराब पीता है तो उस कंटेक्स्ट में भी ये वर्ड यूज हो सकता है इम्बाइब। अगला हमारा शब्द है अबंडेंस। अबंडेंस का मतलब होता है किसी भी चीज़ का अधिकता में होना, प्रचुरता में होना, बहुत ज़्यादा मात्रा में होना, उसे बोला गया है अबंडेंस। सिनोनिम्स है प्लेंटी, क्वांटिटी, अफ्लुएंस और हीप। अगला हमारा शब्द है <clears throat> ट्विस्ट एंड टर्न्स। <clears throat> माफ़ कीजिएगा, थोड़ा सा <clears throat> गले में खराश है, माफ़ी चाहूँगा इसके लिए। ट्विस्ट एंड टर्न्स का मतलब होता है, फ्रेज की तरह ये वर्ड यूज हुआ है, ट्विस्ट एंड टर्न्स का मतलब होता है एकदम से कॉम्प्लिकेटेड स्थिति में फंसे हुए होना, उलझन में फंसे हुए होना, प्रॉब्लम में, किसी तरह की समस्या में फंसे होना, घिरे रहना, उसे बोला गया है ट्विस्ट्स एंड टर्न्स। अगला हमारा शब्द है अब्रोगेट। अब्रोगेट का मतलब होता है किसी भी चीज़ को निरस्त कर देना, कैंसिल कर देना, रद्द कर देना, उसे बोला गया है एब्रोगेट। खासकर किसी तरह के समझौते को या किसी तरह के रिक्वेस्ट को, that is called abrogate. Synonym है रिपील, रेवोकेशन, कैंसलेशन और नलिफिकेशन। अगला हमारा शब्द है कैस्केड। कैस्केड का मतलब होता है किसी भी चीज़ का बहुतायत में होना, बहुत अधिक मात्रा में होना, अत्यधिक मात्रा में होना, या फिर जो ये झरना गिर रहा है, काफ़ी सारा पानी गिर रहा होता है, इसे भी बोला जाता है कैस्केड। सिनोनिम्स है स्ट्रीम, गश, फ्लो, पॉर और फ्लड। अगला शब्द है फिल्टर, फ्लर्टेशन। फ्लर्टेशन वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है, जैसे फ्लर्ट होता है। फ्लर्टेशन का भी मतलब होता है किसी से किसी तरह का कोई मजाक करना, धोखा करना, खिलवाड़ करना, उसे बोला गया है फ्लर्टेशन। सिनोनिम्स है फ्लर्ट, रोमांस, टॉइंग, इंट्रीग और अफेयर। अगला हमारा शब्द है डेमागॉग। डेमागॉग यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है वर्ड। डेमागॉग का मतलब होता है इस तरह से लैंग्वेज यूज करना कि लोगों को हम भड़का रहे हैं, उन्हें इंस्टिगेट कर रहे हैं, उसे बोला जाता है डेमागॉग। जनसाधारण को भड़काने वाला नेता या इस तरह से भड़काऊ कोई भाषण देना, that is called demagogue. Synonym है एजिटेटर, इंसेंडरी, फायरब्रांड, इंस्टिगेटर और रेबल।
अगला हमारा शब्द है म्यूटेटिंग। म्यूटेटिंग का मतलब होता है जैसे कोरोना के बहुत सारे वेरिएंट हैं जो कि परिवर्तित होते रहते हैं, जेनेटिक चेंजेस होते हैं जिस चीज़ में, बदलने वाला, रूप परिवर्तित करने वाला, उसे बोला गया है म्यूटेटिंग। सिनोनिम से चेंज, ट्रांसफॉर्म, वेरिंग, ट्रांसफॉर्मिंग और इवॉल्व। नेक्स्ट हमारा वर्ड है सवियर। सवियर का मतलब होता है ऐसी कोई चीज़ है जो कि हमें बेहद दुख पहुंचाने वाली हो, कष्टप्रद हो हमारे लिए, गंभीर हो, बहुत ज़्यादा कठोर होना, that is called severe. Synonym से हार्श, सीरियस, हार्ड और टफ। नेक्स्ट हमारा वर्ड है एश्यू। एश्यू का मतलब होता है किसी भी चीज़ को छोड़ देना, दूर रहना, किसी चीज़ से परहेज रखना, उसे बोला गया है एश्यू। सिनोनिम्स है शन, अवॉइड, फॉरगो और फॉरबियर। नेक्स्ट वर्ड है इनोकुलेट। इनोकुलेट का मतलब होता है किसी भी बीमारी के बचाव के लिए टीकाकरण करना, इंजेक्शन लगवाना, that is called inoculate. Synonyms है वैक्सीनेटेड, इम्यूनाइज्ड, वैक्सीनेट और इंजेक्टेड। नेक्स्ट वर्ड है लैकलस्टर। लैकलस्टर का मतलब होता है किसी चीज़ के प्रति रुचि ना होना, रुचि ना दिखाना, बिल्कुल सा डल सा महसूस करना, ऐसी कोई चीज़ जो रोमांचक बिल्कुल भी ना हो, बुझा बुझा सा रहना, ढीला ढीला, उसे बोला गया है लैकलस्टर। सिनोनिम्स है डल, बोरिंग, इंसिपिड, टीडियस और स्पिरिटलेस। अगला हमारा शब्द है इन्वेजन। इन्वेजन का मतलब होता है किसी पे हमला करना, धावा बोलना, आक्रमण करना, उसे बोला गया है इन्वेजन। <clears throat> सिनोनिम्स आप देख सकते हैं रेड, असॉल्ट, ऑनस्लॉट और अटैक। नेक्स्ट हमारा वर्ड है कंडमनेशन। कंडमनेशन का मतलब होता है किसी की निंदा करना, घोर आलोचना करना, आरोप लगाना किसी पे किसी तरह का, that is called condemnation. Synonyms है डिसअप्रूविंग, डिनाउंसिंग, क्रिटिसाइज और ब्लेमिंग। नेक्स्ट हमारा वर्ड है विसिसिट्यूड्स। विसिसिट्यूड्स का मतलब होता है परिवर्तन होना किसी चीज़ में, चेंजेस आना, बदलाव होते रहना, या जो जीवन के अप्स एंड डाउन्स होते हैं, उतार चढ़ाव, उसे भी बोला जाता है विसिसिट्यूड्स। सिनोनिम्स है ups and downs, change, diversity और वेरिएशंस। नेक्स्ट हमारा वर्ड है इरोजन। इरोजन का मतलब होता है वैसे भूमि का बहुत ज़्यादा बारिश हो जाए, पानी के द्वारा भूमि का जो कटाव होता है उसे बोला जाता है इरोजन। एडिटोरियल में इस वर्ड का यूज हुआ था, किसी भी चीज़ में किसी तरह की कमी आना, that is called erosion. Synonyms है इरोडिंग, डिटेरियोरेशन, फ्रिक्शन, लॉस और डिस्ट्रक्शन। अगला हमारा शब्द है यूनिलेटरल। यूनिलेटरल का मतलब होता है एक ही, एक तरफा होना किसी चीज़ का, झुका हुआ या एक तरफा, या किसी चीज़ की सिर्फ एक ही पहलू को देखना, एक ही पक्ष को देखना, उसे बोला गया है यूनिलेटरल। सिनोनिम्स है one sided, one way, lopsided, partial और सिंगल।
अगला हमारा शब्द है सैंक्शंस। सैंक्शंस का मतलब होता है यदि कोई देश अंतर्राष्ट्रीय नियम या कानूनों की पालना ना करे तो उस देश पर कई तरह के आर्थिक प्रतिबंध लगा दिया जाना, उसे बोला जाता है सैंक्शंस। सिनोनिम्स है पेनल्टी, पनिशमेंट, बैन और डिस्करेजेस। अगला शब्द है प्रोक्योरमेंट। प्रोक्योरमेंट होता है इंतजामात करना, चीज़ों के खरीद फरोख्त करना, परचेजिंग करना, प्राप्ति करना या उपलब्धि, उसे बोला गया है प्रोक्योरमेंट। मतलब ये सप्लाई से संबंधित है वर्ड, गुड्स की सप्लाई, चीज़ों की सप्लाई से संबंधित। सिनोनिम्स आप देखते हैं एक्विजिशन, परचेज, ऑब्टेनिंग और गेनिंग। नेक्स्ट हमारा वर्ड है अनएम्बिगुअस। अनएम्बिगुअस का मतलब होता है जिस बात पर किसी तरह की क्लैरिटी हो, जिसे आसानी से समझा जा सके सुस्पष्ट ढंग से, उसे बोला गया है अनएम्बिगुअस। सिनोनिम्स है अनइक्विवोकली, क्लियरली, एक्सप्लिसिटली और डिस्टिंक्टली। अगला हमारा शब्द है प्रोमिनेंटली। प्रोमिनेंटली का मतलब होता है प्रमुखता के साथ किसी चीज़ को उठाना प्रमुख रूप से, या ऐसा कोई व्यक्ति जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो, वेल नोन हो, प्रमुख, मुख्य या महत्वपूर्ण कोई बात, उसे बोला गया है प्रोमिनेंटली। अगला हमारा शब्द है प्रिकली। प्रिकली का मतलब होता है वैसे एक, जो रेगिस्तान में कांटेदार पौधा उगता है, इस कंटेक्स्ट में ये वर्ड यूज होता है अक्सर प्रिकली। एडिटोरियल में ऐसा इस तरह से यूज हुआ था ये वर्ड कि ऐसी कोई प्रॉब्लम है या समस्या है जिसे कि सुलझाना, जिससे निपटना काफ़ी मुश्किल हो, या फिर दूसरे कंटेक्स्ट में हम बोल सकते हैं तीसरे कंटेक्स्ट में जल्दी गुस्से होने वाला, उसे भी बोला जाएगा प्रिकली। सिनोनिम्स है टची, इरिटेबल, थॉर्नी, ब्रिस्टली और स्पाइक्ड। अगला हमारा शब्द है एस्पिरेशन। एस्पिरेशन का मतलब होता है हमारी क्या इच्छाएँ हैं, डिजायर्स क्या हैं हमारी, आकांक्षा, महत्वाकांक्षा या लालसा, उसे बोला गया एस्पिरेशन। सिनोनिम्स है एम्बिशन, डिजायर्स, ड्रीम, होप और विश। अगला हमारा शब्द है हेजेमनी। हेजेमनी का मतलब होता है किसी एक ऑर्गेनाइजेशन का या फिर किसी एक देश का दूसरे देश को चलाना या नियंत्रित करना, या प्रभुत्व अपना किसी देश का या किसी भी संगठन का दूसरे संगठन पर डोमिनेशन करता हो, वो प्रभुत्व हो, प्रभाव हो, उसका आधिपत्य हो, उसे बोला गया है हेजेमनी। सिनोनिम्स है लीडरशिप, डोमिनियन, सुप्रीमेसी और पावर। अगला हमारा शब्द है कन्फाइंड। कन्फाइंड का वैसे दो मतलब, मतलब बताया था मैंने। कन्फाइंड का वैसे सिंपल सा मतलब होता है छोटे से स्पेस से घिरे रहना, जो कि बिल्कुल तंग हो, जहां हम जा ही ना पाएं, उस जग, उन ऐसी जगहों को बोला जाता है कन्फाइंड स्पेसेस। एडिटोरियल में इस वर्ड का यूज हुआ था किसी चीज़ को नियंत्रित करने के सेंस में, रिस्ट्रिक्ट करना, बाधित करना किसी चीज़ को, इस कंटेक्स्ट में इस वर्ड का यूज हुआ था कन्फाइंड का। सिनोनिम्स है रिस्ट्रिक्टेड, लिमिटेड, इम्प्रिजन्ड, जेल्ड, कैप्टिव और नैरो। अगला हमारा शब्द है स्ट्रिंजेंट। स्ट्रिंजेंट का मतलब होता है ऐसे कोई कानून या नियम या ऐसी बातें जो बहुत ज़्यादा हार्श हो, सीवियर हो, कठोर होना, बेहद सख्त होना, उसे बोला गया है स्ट्रिंजेंट। सिनोनिम्स है रिगरस, स्ट्रिक्ट, हार्श और सीवियर।
अगला हमारा शब्द है एसिम्टोमेटिक। एसिम्टोमेटिक का मतलब होता है ऐसा कोई रोग जिसके कि लक्षणों का पता ना लग पाए, बीमारी के लक्षणों का पता ना लग ना लग पाना, उसे बोला गया है एसिम्टोमेटिक। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं symptomless, without symptoms, having no symptoms और लैकिंग सिम्टम्स। अगला हमारा शब्द है रिबटेड। रिबटेड का मतलब होता है किसी भी चीज़ का हम खंडन कर रहे हैं, अस्वीकार कर रहे हैं किसी चीज़ को, झूठा साबित करना, उसे बोला गया है रिबटेड। सिनोनिम्स है डिसअप्रूव्ड, रिप्लाइड, डिनाइड, इनवैलिडेटेड और कॉन्ट्राडिक्टेड। अगला हमारा शब्द है रिपरकशन। रिपरकशंस का मतलब अक्सर नेगेटिव सेंस में लिया जाता है। रिपरकशंस का मतलब होता है हमारे द्वारा किए गए कार्य के दुष्परिणाम आना, नतीजे या परिणाम या फल, उसे बोला गया है रिपरकशंस। सिनोनिम्स है कॉन्सिक्वेंस, रिवर्बरेशन, बैकलैश और रिजल्ट। अगला हमारा शब्द है ट्रम्पेट। ट्रम्पेट का मतलब होता है किसी भी चीज़ की हम घोषणा कर रहे हैं, ऐलान कर रहे हैं, या फिर ये जो इंस्ट्रूमेंट होता है इसको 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 बोला जाता है। वैसे तो ट्रम्पेट एडिटो एडिटोरियल में यूज हुआ है वर्ड, किसी भी चीज़ को प्रोक्लेम कर रहे हैं, ऐलान कर रहे हैं, घोषणा कर रहे हैं किसी चीज़ की, किसी बात की, उस कंटेक्स्ट में ये वर्ड यूज हुआ था ट्रम्पेट। सिनोनिम्स है हॉर्न, प्रोक्लेम, अनाउंस, एडवर्टाइज और पब्लिसाइज। नेक्स्ट हमारा वर्ड है अपसर्ज। अपसर्ज का मतलब होता है किसी भी चीज़ में बड़ी तेज़ी के साथ वृद्धि होना, बढ़ना किसी चीज़ का, उसे बोला गया है अपसर्ज। सिनोनिम्स है सर्ज, राइज, इंक्रीज और ग्रोथ। अगला हमारा शब्द है डिसरप्टेड। डिसरप्टेड का मतलब होता है किसी भी काम में किसी तरह का कोई व्यवधान होना, बाधा होना, किसी तरह की रुकावट आना, उसे बोला गया है डिसरप्टेड। सिनोनिम्स है डिस्टर्ब्ड, इंटरप्टेड, अपसेट और ब्रोकन। अगला हमारा शब्द है प्रोटेक्टेड। प्रोटेक्टेड का मतलब होता है ऐसा कोई काम जो तय अवधि से ज़्यादा समय तक चले, दीर्घकालीन, लंबी अवधि तक चलने वाला, उसे बोला गया प्रोटेक्टेड। सिनोनिम्स है लेंथी, प्रोलॉन्ग्ड, एक्सटेंडेड और लॉन्ग। अगला शब्द है वनरेबिलिटी। वनरेबिलिटी का मतलब होता है बहुत संवेदनशील होना किसी चीज़ का, अति संवेदनशील होना, जिसे इजीली हर्ट किया जा सके, बहुत नाजुक, कमज़ोर होना, उसे बोला गया है वनरेबिलिटी। सिनोनिम्स एक्सपोज्ड, ससेप्टिबल, अनप्रोटेक्टेड और डिफेंसलेस। अगला हमारा शब्द है डिसकंसर्टिंगली। डिसकंसर्टिंगली का मतलब होता है ऐसी कोई चीज़ें जो कि हमें परेशानी में डाल दे, चिंता में डाल दे, किसी तरह की परेशान कर देने वाला, अपसेट कर देने वाला, दैट इज कॉल्ड, या क्षुब्धता के साथ, शुद्ध हिंदी में अगर बोलना चाहें आप तो क्षुब्धता उसे बोला जाएगा, उसे बोला जाएगा डिसकंसर्टिंगली। डिसकंसर्टिंगली के सिनोनिम्स है अपसेटिंग, डिस्टर्बिंग, कंफ्यूजिंग और अनसेटलिंग। अगला शब्द है बैली। बैली का मतलब होता है मुश्किल से, जैसे मैं इस तरह से बोल सकता हूँ कि मुश्किल से ही कोई मेरी वीडियो को देखने के लिए समय निकालता है, बहुत ही ज़्यादा मुश्किल से, केवल मात्र या अभाव में, उसे बोला गया बैडली। सिनोनिम्स है हार्डली, स्कैर्सली, जस्ट और लिटिल। अगला हमारा शब्द है डेमोलिश। डेमोलिश का मतलब होता है किसी भी चीज़ को हम तबाह कर रहे हैं, डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, नष्ट कर देना, गिरा देना, बर्बाद कर देना, that is called demolish. Synonyms है डिस्ट्रॉय, रैक, रुइन, क्रश और डेवास्टेट। अगला हमारा शब्द है राइटर्स। राइटर्स वे लोग होते हैं जो दंगा फसाद करते हैं, किसी तरह का प्रोटेस्ट करते हैं, पब्लिक प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाते हैं, उन्हें बोला जाता है राइटर्स। दंगा करने वाला या विद्रोही, बागी। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं इंसर्जेंट्स, मिलिटेंट्स, एजिटेटर्स और एंटागोनिस्टिक्स। अगला हमारा शब्द है प्रोसेशन। प्रोसेशन का मतलब होता है किसी तरह का कोई धार्मिक कोई जुलूस निकालना या बारात या फिर किसी तरह की शोभा यात्रा निकालना, उसे बोला गया है प्रोसेशन। प्रोसेशन के सिनोनिम्स है परेड, प्रोग्रेशन, मार्च, कारवां और लाइन। अगला हमारा शब्द है एडजेसेंट। एडजेसेंट का मतलब होता है किन्हीं भी दो चीज़ों का साथ साथ सटा होना, एक दूसरे के साथ निकट होना, किसी के साथ साथ या संलग्न, उसे बोला गया है एडजेसेंट। एडजेसेंट के सिनोनिम्स है near, adjoining, close, neighbouring, nearby और नेक्स्ट। अगला शब्द है मॉस्क। मॉस्क का मतलब होता है जहाँ नमाज पढ़ी जाती है मोमडन, मोमडन्स के द्वारा, मुसलमान भाई जहाँ पे नमाज पढ़ते हैं, मस्जिद जिसे बोला जाता है, उसे बोला जाता है मॉस्क। सिनोनिम्स है टेम्पल, श्राइन, मस्जिद और चर्च। अगला हमारा शब्द है एनक्रोचमेंट। एनक्रोचमेंट का मतलब होता है ज़बरदस्ती किसी की ज़मीन को हड़प लेना, अतिक्रमण करना, उसे बोला गया है एनक्रोचमेंट। एनक्रोचमेंट के सिनोनिम्स है वॉयलेशन, इन्वेजन, इंट्रूजन और ट्रेसपास। अगला शब्द है डेमोलिशन। डेमोलिशन का मतलब होता है तबाही करना, कहीं पे विनाश करना, तबाही करना, तोड़फोड़ करना, डिस्ट्रॉय करना, डिस्ट्रक्शन, उसे बोला गया है डेमोलिशन। सिनोनिम्स है डिस्ट्रक्शन, डेवास्टेशन, रुइन, रैकिंग और डेमोलिशमेंट। अगला हमारा शब्द है डिसेमिनेशन। डिसेमिनेशन का मतलब होता है एडवर्टाइज करना, चीज़ों को फैलाना, प्रचार प्रसार करना, विस्तार करना किसी चीज़ का, उसे बोला गया है डिसेमिनेशन। डिसेमिनेशन के सिनोनिम्स है डिस्ट्रीब्यूशन, सर्कुलेशन, स्प्रेड, ब्रॉडकास्टिंग और पब्लिकेशन। अगला हमारा शब्द है जेनोसाइड। जेनोसाइड का मतलब होता है बहुत एक बहुत अधिक संख्या में लोगों का मारा जाना, विशेष जाति से संबंध रखने वाले, धर्म से संबंध रखने वाले लोगों का सामूहिक हत्याकांड, नरसंहार, उसे बोला जाता है जेनोसाइड। सिनोनिम्स है मास मर्डर, मॉसिकर, कार्नेज और एक्सटर्मिनेशन।
अगला शब्द है टेनर। टेनर का मतलब होता है हमारी जो किस आवाज़, किस पिच पर, किस लय में हम बोल रहे हैं, किस स्वर में हम बोल रहे हैं, वैसे उस कंटेक्स्ट में ये वर्ड यूज़ होता है टेनर। एडिटोरियल में इस वर्ड का यूज़ हुआ था, हमारा बोलने का अभिप्राय क्या है, मतलब क्या है हमारा बोलने का, उसे भी बोला जाएगा टेनर। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं टोन, मीनिंग, मूड, गिस्ट और डायरेक्शन। अगला हमारा शब्द है प्रोवोक। प्रोवोक का मतलब होता है किसी को किसी काम के लिए भड़काना, उकसाना, उत्तेजित करना, उसे बोला गया है प्रोवोक। सिनोनिम्स है स्टिमुलेट, इंसाइट, इंस्पायर और एग्रावेट। अगला शब्द है रिटेलिएशन। रिटेलिएशन का मतलब होता है किसी ते किसी बात का बदला लेना, प्रतिशोध लेना, उसे बोला गया है रिटेलिएशन। सिनोनिम्स है रिवेंज, रिट्रीब्यूशन, रिस्पॉन्स और कमबैक। अगला शब्द है ऑब्सीन। ऑब्सीन का मतलब होता है ऐसी चीज़ें जिसमें फूहड़ता दिखती हो, अश्लीलता छलकती हो, गंदी चीज़ें, उसे बोला गया है ऑब्सीन। सिनोनिम्स है डर्टी, फिल्दी, वल्गर, रूड और फाउल। अगला हमारा शब्द है प्रोवोकेटिव। प्रोवोकेटिव का भी मतलब होता है किसी को भड़काने वाली कोई चीज़, भड़काना, किसी को गुस्सा दिलाना, उकसाना, उसे बोला गया है प्रोवोकेटिव। सिनोनिम्स एक्साइटिंग, सिडक्टिव, इन्फ्लेमेटरी और अल्यूरिंग। अगला हमारा शब्द है टेसिट। टेसिट का मतलब होता है अपने आप ही चीज़ों को समझ लिया जाना, परोक्ष रूप से कोई चीज़ें अंडरस्टूड, अंडरस्टूड कर लेना, समझी जाए जो परोक्ष रूप से, जिसे बोलने की आवश्यकता ना हो, उसे बोला गया है टेसिट। सिनोनिम्स है इम्प्लाइड, इम्प्लिसिट, साइलेंट और अनसेड। अगला हमारा शब्द है पैंग। पैंग का मतलब होता है किसी भी तरह की पीड़ा में होना, दुख, दर्द, कष्ट, संताप में होना, उसे बोला गया है पैंग। सिनोनिम्स है पेन, स्टिंग, एक, प्रिक और एंग्विश। अगला शब्द है रेगिड। रेगिड का मतलब ऐसे सिंपल सा होता है, जो फटे पुराने कपड़े होते हैं उस कंटेक्स्ट में ये वर्ड यूज़ किया जाता है रेगिड, जिस तरह से आप फोटो में देख सकते हैं। या फिर चीज़ें सही ना होना, उबड़ खाबड़ होना, डामाडोल स्थिति में होना कोई चीज़, उसे भी बोला जाएगा रेगिड। सिनोनिम्स है शैबी, टॉन, वॉर्न, अनइवन और टेटर्ड। अगला हमारा शब्द है वनरेबल। रिपीट हो चुका है वर्ड। वनरेबल का मतलब होता है जिसे इजीली हर्ट हम कर सके, नाजुक हो बहुत ज़्यादा, अति संवेदनशील या संवेदनशील होना, कमज़ोर होना, उसे बोला गया है वनरेबल। अगला शब्द है पेयर्ड। पेयर्ड का मतलब होता है किसी भी चीज़ की, किसी भी चीज़ में हम किसी, किसी चीज़ को ग्रेजुअली हम रिड्यूस कर रहे हैं, कम कर रहे हैं, किसी भी वस्तु के आकार या मात्रा में धीरे धीरे कमी करना, उसे बोला गया है पेयर्ड। सिनोनिम्स है ट्रिम्ड, क्रॉप्ड, कर्टेल्ड और शेव्ड। अगला शब्द है फ्रेजाइल। फ्रेजाइल का मतलब होता है बहुत ज़्यादा नाजुक होना, दुर्बल होना, कमज़ोर होना, उसे बोला गया है फ्रेजाइल। सिनोनिम्स है डेलिकेट, वीक, फ्रेल और फीबल। अगला शब्द है रिपल। रिपल का मतलब होता है किसी तरह की कोई लहर उठना, या फिर हम बोल सकते हैं कोई घटना घटी है तो उस घटना का प्रभाव और चीज़ों पर भी हो, वो और चीज़ों को भी इफेक्ट करे वो इवेंट, उसे बोला गया है रिपल।
सिनोनिम्स आप देख सकते हैं वेव, अंडुलेट, सर्ज, स्वर्ल और एजिटेट। अगला शब्द है एग्जैसरबेटेड। एग्जैसरबेटेड का मतलब होता है पहले ही स्थिति बहुत खराब है और उस वो स्थिति और ज़्यादा प्रॉब्लम और ज़्यादा बढ़ जाना, स्थितियाँ और ज़्यादा खराब हो जाना या कर देना, उसे बोला गया है एग्जैसरबेटेड। सिनोनिम्स है वर्सन, एग्रावेट, इंटेंसिफाई और एक्सेस्परेट। अगला शब्द है रिफ-, रिफ्रेंड। रिफ्रेंड का मतलब होता है किसी भी चीज़ से दूरी बनाए रखना, टालना, किसी चीज़ को अवॉइड करना, बचना किसी चीज़ से, उसे बोला गया है रिफ्रेंड। सिनोनिम्स है अब्सटेन, डिजिस्ट, फॉरबियर और अवॉइड। एंड नेक्स्ट हमारा वर्ड है टेपिड। टेपिड का मतलब होता है हल्का गुनगुना पानी, उसे बोला जाता है टेपिड। एडिटोरियल में इस वर्ड का यूज हुआ था किसी भी चीज़ के प्रति उत्साह ना दिखाना, रुचि ना दिखाना, अपना इंटरेस्ट ना दिखाना, उसे बोला गया था टेपिड। सिनोनिम्स है lukewarm, unenthusiastic, half hearted, warm और एपथेटिक। अगला हमारा शब्द है मैंडेरिन्स। मैंडेरिन्स वो अधिकारी होते हैं, वो लोग होते हैं उच्च स्तर के ब्यूरोक्रेट्स, सरकारी कर्मचारी जिनका काम पॉलिसीज फ्रेम करना होता है, हाई गवर्नमेंट ऑफिशियल और ब्यूरोक्रेट, उन्हें बोला जाता है मैंडेरिन्स। सिनोनिम्स है ब्यूरोक्रेट, फंक्शनरी, ऑफिशियल और पब्लिक सर्वेंट। अगला हमारा शब्द है प्रोग्नोस्टिकेशन। प्रोग्नोस्टिकेशन का मतलब होता है भविष्यवाणी करना किसी चीज़ के बारे में या फिर पूर्वानुमान लगाना, उसे बोला गया प्रोग्नोस्टिकेशन। सिनोनिम्स है पोटेंट, प्रेडिक्शन, साइन और फॉरकास्ट। अगला शब्द है सैंग्विन। रिपीट हो चुका है वर्ड, भविष्य के प्रति आशावान रहना, आशावादी होना, उसे बोला गया है सैंग्विन। अगला शब्द है शनिंग। शनिंग का मतलब होता है किसी भी चीज़ से बचना, दूर रहना, किनारा करना, उसे बोला गया है शनिंग। सिनोनिम्स है अवॉइड, रिजेक्ट, एस्च्यू और इवेड। अगला शब्द है रेजिलिएंट। रेजिलिएंट का मतलब होता है विपरीत परिस्थितियों में भी अपने को, अपने आप को मतलब स्ट्रांग रखना, बिल्कुल परिवर्तन एवं बदलाव सहने में सक्षम होना, समर्थ होना या लचीला, लचीलापन होना, फ्लेक्सिबिलिटी, उसे बोला गया है रेजिलिएंट। सिनोनिम्स है स्ट्रॉन्ग, टफ, ड्यूरेबल और स्टेबल। अगला शब्द है बोर्ड्स। बोर्ड्स का मतलब होता है भविष्यवाणी करना, कि फ्यूचर में क्या होने वाला है, कोई चीज़ बताना, शकुन बताना, फोरकास्ट करना, that is called bodes. Synonyms है ऑगर्स, फोरकास्ट्स, प्रेडिक्ट्स और पोर्टेंट्स। अगला शब्द है रिजेंटमेंट। रिजेंटमेंट का मतलब होता है किसी बात को लेकर अपनी नाराजगी जाहिर करना, नाखुशी जाहिर करना, क्रोधित हो जाना, that is called resentment. अगला शब्द है एंडोर्स। एंडोर्स का मतलब होता है सार्वद-, सार्वजनिक तौर पर हम किसी चीज़ का समर्थन कर रहे हैं, या फिर किसी तरह की कोई घोषणा कर रहे हैं, किसी चीज़ को अप्रूव कर रहे हैं, उसे बोला जाता है एंडोर्स्ड। सिनोनिम्स है अप्रूव्ड, सपोर्टेड, एक्सेप्टेड, सैंक्शनड और अफर्म्ड। अगला शब्द है एलियनेटेड। एलियनेटेड का मतलब होता है दूरी बना रखना किसी चीज़ से, विमुख होना, दूर हो जाना, अलग थलग पड़ पड़ जाना, उसे बोला गया है एलियनेटेड। सिनोनिम्स है एस्ट्रेंज्ड, डिसओरिएंटेड, डिसअफेक्टेड और आइसोलेटेड। अगला शब्द है न्यूआंस्ड। न्यूआंस्ड का मतलब होता है चीज़ों में छोटी छोटी बारीकियां देखना, छोटी छोटी मतलब कोई चीज़ है तो उसके तह तक जाना, विस्तार पूर्वक उसके बारे में देखना, उसे बोला गया है न्यूआंस्ड। सिनोनिम्स है सटल, रिफाइंड, डेलिकेट, डिटेल्ड और फाइन। अगला शब्द है हमारा ब्लाइट। ब्लाइट का मतलब होता है, वैसे मैंने बताया था आपको, टमाटर की जो फसल होती है उसमें काले रंग का जो ये दाग है, मतलब इस तरह से रोग लगता है, उससे पूरी फसल ये बर्बाद हो जाती है टमाटर की, उस बीमारी को बोला जाता है ब्लाइट। एडिटोरियल में इस वर्ड का यूज हुआ था, किसी को कोई क्षति पहुंचाना, हानि पहुंचाना, किसी तरह का कोई अभिशाप या उसे बोला गया था ब्लाइट। सिनोनिम्स है रुइन, स्पॉइल, प्लेग, रैक, कर्स और डैमेज। अगला शब्द है अबेटमेंट। अबेटमेंट का मतलब होता है किसी को गलत काम करने के लिए भड़काना, उकसाना, किसी गलत चीज़ को बढ़ावा देना, उसे बोला गया था अबेटमेंट। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं इंस्टिगेशन, एनकरेजमेंट, असिस्टेंस, इंसाइटमेंट और प्रोवोकेशन। अगला शब्द है अनटेनेबल। अनटेनेबल का मतलब होता है बहुत ज़्यादा नाजुक होना, असमर्थनीय होना, मतलब बहुत ज़्यादा जो अपने आप को डिफेंड ना कर सके, इनडिफेंसिबल, अनसस्टेनेबल, इनसपोर्टेबल, अनजस्टिफिएबल और इनवैलिड, that is called untenable. अगला हमारा शब्द है डिजीज्ड। डिजीज्ड का मतलब होता है ऐसा व्यक्ति जिसकी मृत्यु हो चुकी हो, मृतक या दिवंगत, उसे बोला गया है डिजीज्ड। सिनोनिम्स है डेड, डिपार्टेड, गॉन और लेट। नेक्स्ट वर्ड है अनप्रेसिडेंटेड। अनप्रेसिडेंटेड का मतलब होता है ऐसी कोई बात जो कि, ऐसी कोई घटना जो कि एक्सेप्शनल हो, आज से पहले कभी घटित ना हुई हो, अनोखी, अभूतपूर्व या अद्वितीय। सिनोनिम्स है unparalleled, novel, singular, unusual, exceptional और यूनिक। अगला शब्द है रॉट। रॉट का मतलब होता है वैसे फल सब्जियों का खराब हो जाना, सड़न, सड़ जाना, उसे बोला जाता है रॉट। किसी भी चीज़ का खराब हो जाना, सड़ना, that is called rot. Synonyms है डीके, डिकम्पोज, स्पॉइल, रबिश और डिटेरियोरेट। नेक्स्ट वर्ड है प्रॉब। प्रॉब का मतलब होता है किसी भी चीज़ के बारे में खोजबीन करना, जांच पड़ताल करना, उसे बोला गया है प्रॉब, मतलब इन्वेस्टिगेशन करना। सिनोनिम्स है इन्वेस्टिगेट, एग्जामिन, स्टडी और एक्सप्लोर।
नेक्स्ट वर्ड है वीनिंग। वीनिंग का वैसे सिंपल जो मतलब लिया जाता है इस चीज़ का, वीनिंग का मतलब होता है दो ढाई साल के बाद जब एक माता अपने शिशु को दूध से छुड़वाती है तो उस प्रक्रिया को बोला जाता है वीनिंग। एडिटोरियल में इस वर्ड का यूज हुआ था, किसी भी चीज़ से दूर रहना मतलब छुड़ाना किसी से कोई चीज़, डिटैच करना, क्विट करना, उसे बोला गया था वीनिंग। सिनोनिम्स है डिटैचिंग, सेसेशन, डिसएंगेज और एलियनेटिंग। अगला शब्द है ल्यूक्रेटिव। ल्यूक्रेटिव का मतलब होता है ऐसी ऐसी कोई चीज़, ऐसा कोई काम जिससे हमें बहुत सारे मॉनेटरी बेनिफिट्स हों, बहुत बहुत ज़्यादा हमारे लिए जो लाभकारी हो, हमें लाभ पहुंचाने वाला हो, लाभप्रद हो, ऐसी कोई चीज़ें, उन्हें बोला गया है लुक्रेटिव। सिनोनिम्स है प्रॉफिटेबल, रेम्यूनरेटिव, गेनफुल और फ्रूटफुल। नेक्स्ट वर्ड है सैंक्टिटी। सैंक्टिटी का मतलब होता है किसी भी चीज़ की हम शुद्धता दिखाना चाह रहे हैं, कोई चीज़ कितनी पवित्र है, शुद्ध है, निर्मलता है कितनी किसी चीज़ में, उसे दिखाने के लिए इस वर्ड का यूज़ किया जाता है सैंक्टिटी। सिनोनिम्स है होलीनेस, पाइटी, स्पिरिचुअलिटी, डिवोटनेस और डिविनिटी। अगला शब्द है ड्यूबियस। ड्यूबियस का मतलब होता है किसी बात पर हम हमें किसी तरह का कोई शक है, कोई हमें संदेह है, संदिग्ध है चीज़ें, डाउटफुल हैं, उसे बोला जाता है ड्यूबियस। सिनोनिम्स है डाउटफुल, अनसर्टेन, सस्पिशियस और सस्पेक्ट। अगला शब्द है प्रोफिशिएंट। प्रोफिशिएंट का मतलब होता है ऐसा व्यक्ति जिसे अपनी फील्ड में, अपने क्षेत्र में, अपने काम में बहुत ज़्यादा कुशलता हासिल हो, महारत हासिल हो, दक्ष हो बहुत ज़्यादा, उसे उस व्यक्ति को बोला जाता है प्रोफिशिएंट। प्रोफिशिएंट वर्कर, प्रोफिशिएंट आदमी, किसी अपने काम में स्किल्ड होना बहुत ज़्यादा। सिनोनिम्स है एक्सपर्ट, अकम्प्लिश्ड, स्किल्ड, अडेप्ट और मास्टरली। नेक्स्ट वर्ड है वेयरविथल। वेयरविथल का मतलब होता है किसी कार्य को करने के लिए हम यदि साधन के रूप में धन का प्रयोग करें जिससे वो काम संपूर्ण होना है, पूरा होना है, उस तरह का हम उपाय करें और वो धन के द्वारा करें, पैसे के द्वारा हम कोई कार्य करें, उसे बोला जाता है वेयरविथल। सिनोनिम्स है मीन्स, मनी, रिसोर्सेज, फंड्स और वेल्थ। नेक्स्ट वर्ड है साइमल्टेनियस। साइमल्टेनियस का मतलब होता है एक साथ चीज़ों का घटित होना, साथ साथ कोई चीज़ें होना, समकालीन या समक्षणिक, उसे बोला जाता है साइमल्टेनियस। सिनोनिम्स है कंकरेंट, कोइंसिडेंट, सिंक्रोनस, कंटेम्प्ररी और कोएग्जिस्टिंग। जो लास्ट वर्ड था वीकली vocabulary के रिवीजन का, आई होप आपको सेशन फ्रूटफुल लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। कुछ एक चीज़ें वर्ड्स रिवाइज करने करवाने की मैंने कोशिश की तो आपको काफ़ी सारे वर्ड्स आए भी होंगे। वीकली vocabulary के रिवीजन में इतना ही। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए बने रहिए चैनल पर। Thank you, thanks for watching.